Hello friends, hope you guys are doing well. मैं हूं नवनीत, आपका होस्ट एंड दोस्त। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं हमारे वेनिस के बारे में, जो कि 6K है, फुल फ्रेम सेंसर के साथ में है, उसके बारे में हम बात करेंगे आज। और हम जो बात करने वाले आज हैं वो कोडेक के बारे में बात करने वाले हैं कि जो इसका कोडेक की रिकॉर्डिंग होती है उसके बारे में बात करने वाले हैं। तो उसके लिए हम देखेंगे, सबसे पहले तो हम समझते हैं कि कोडेक होता क्या है। कोडेक जो होता है, जैसे हमने आपको पहले ही बताया है, पिछली वीडियो में बताया है, जो कि ये आपका FPS जो फ्रेम्स पर सेकंड होता है। जैसे कि मतलब एक होता है ना कि एक सेकंड में कितने फ़ोटोज़ हमारे कैमरे ने खींचा, लाइक 24, 25, 30 और 50 या 100। तो एक सेकंड में कितने फ़ोटोज़ हमारे क्लिक हुए वो आ जाता है FPS। ठीक है, जो FPS हमारा होता है, FPS के साथ में हमारे ऑडियो भी आता है। जैसे जितने फोटोज़ है, जितने क्लिक हुए हमारे कैमरे में फ़ोटोज़, उसके साथ में हमारी ऑडियो भी है। तो ऑडियो एंड वीडियो दोनों एक उठा के एक कंटेनर में रखा जाता है। जो कंटेनर होता है वो कोडेक होता है। ठीक है, उस कंटेनर में हमारे सारी फुटेज रख के और फिर उसको रैपिंग किया जाता है। जैसे अगर एक नॉर्मल सी भाषा में समझें तो कोई हमारा प्रोडक्ट है, उस प्रोडक्ट को एक कंटेनर में रखा गया, उस कंटेनर में रख के उसको रैप किया गया। लाइक जैसे मतलब एक बंच बनाया गया, बंच को ऐसे रैप किया गया। जो रैप किया जाता है वो हमारा होता है .mov, .mp4, .xtn, dot ऐसे ऐसे जो भी जो फॉर्मेट होता है उस पर आता है। ठीक है, तो कोडेक जो होता है वो कोडेक मेन हमारा होता है, वो कंटेनर होता है कि कितने रेजुलेशन में, लाइक हमारा जो फोटोज़ है वो फोटोज़ कितने रेजुलेशन में हमें दिया जा रहा है आपको। जैसे जो छोटे कैमरे हैं उसमें कम से कम रेजुलेशन में है, इसमें बड़े ज़्यादा रेजुलेशन में है। तो जैसे हमारा जो पहले कैमरा ये आया हुआ है, ये सिर्फ इतना कैमरा बॉडी जो सिर्फ इतना ही है, और ये अलग से ये रिकॉर्डर लगा हुआ है। ठीक है, उसके बाद ये बैटरी है। तो जो पहले से हमारे पास जो कार्ड लगाने के लिए ऑप्शन दिया हुआ है ये यहाँ पे है, देख रहे हैं, ये यहाँ पे दिया हुआ है। जो कि हमारे पास जो कार्ड लगता है वो SXS है, SXS card लगता है, वो यहाँ पे है। फिर उसके बाद जो ये रिकॉर्डर लगा, रिकॉर्डर में अलग से कार्ड लगाया जाता है जो कि होता है AXSM। ये जो रिकॉर्डर है इसमें AXS card लगता है। जैसे देखिए ये हमारे पास ये कार्ड है हमारे पास एक, मैं आपको दिखाता हूँ, ये इसमें लिखा हुआ है AXS card है। ये 512 GB का कार्ड दिया हुआ है, आप देख सकते हैं। इसका कार्ड थोड़ा सा मोटा होता है, ये देख रहे हैं AXSM card है। ये जो रिकॉर्डर है AXSM, जैसे R7 आता है, ये M है। ठीक है, ये हमारा रिकॉर्डर हो गया। इसमें जो रिकॉर्डिंग हम कर सकते हैं वो XOCN, XOCN XT, XOCN LT, XOCN ST, ये तीन फॉर्मेट में हम रिकॉर्ड कर सकते हैं इसमें, जो कि अब मैं आपको दिखाता हूँ। अभी चलते हैं हम मेनू में।
अब हमारे पास ये देखिए ये मेनू है। मेरा मेनू को आपको 3 सेकेंड के लिए होल्ड करना है, क्लिक करके ये, हाँ, इसमें तो दो मेनू होता है, जैसे कि हमने बताया पहले वीडियो में कि मतलब इसको सिंगल प्रेस पे दूसरा मेनू खुलता है और थोड़ी देर पुश करके रखने पे तो दूसरा खुलता है, ठीक है। जो मेन मेनू है उसको पुश करके रखने के बाद खुलता है। अभी यहाँ पे जैसे देखिए आप सेकंड नंबर पे प्रोजेक्ट में जाना है। प्रोजेक्ट में जाने के बाद आपको बेसिक सेटिंग्स में जाना है। बेसिक सेटिंग्स में जाने के बाद आपको यहाँ पे दिखेगा इनपुट कलर स्पेस, इसको आपको नहीं करना है। आप देखिए ये AXS जो हमने आपको रिकॉर्डर बताया अभी, AXS में आपको दिखेगा XOCN XT। इसमें आपको तीन कोडेक्स दिख जाएंगे, XOCN XT, XOCN ST, XOCN LT, ठीक है, ये हो जाता है। और उसके अलावा अगर आप इसको ना, मतलब आपको बहुत हैवी फाइल नहीं चाहिए, आपको रॉ नहीं चाहिए, तो आप नॉर्मल भी रिकॉर्डिंग कर सकते हैं छोटे कार्ड के साथ, XxS जो कार्ड आता है उसके थ्रू आप कर सकते हैं। इसमें देखिए ये मैंने ऑफ करके रखा हुआ है, इसमें भी आपको ढेर सारे कोडेक्स मिल जाते हैं। जैसे ये देखिए XAVC 4K है, XAVC 4K classic 300, ये क्लासिक 480 है। उसके अलावा MPEG है, प्रोरेस में आप डायरेक्ट प्रॉक्सी भी शूट कर सकते हैं, जो कि 422 HQ है, 422 HD है और 422 प्रॉक्सी HDP है, ठीक है। तो इसमें भी आपको 1 2 3 4 5 6 6 कोडेक्स आपको नॉर्मल XxS card के साथ मिल जाता है। ये जबकि हमने रिकॉर्डिंग को ऑफ करके रखा हुआ है, जब भी हमारे पास रिकॉर्डर है और रॉ रिकॉर्डिंग हो सकती है तो हम इसमें क्यों ना करें, ठीक है। अभी ये जैसे ये देखिए हमारी सबसे हाई फाइल है XOCN XT, XOCN ST और XOCN LT, ठीक है। इसके बारे में हम समझ लेते हैं। ये हम देखेंगे इसमें AXS जो है, AXS recording format जो है, इसमें जो कोडेक्स दिया हुआ है वहाँ पे हमें तीन ऑप्शंस मिलते हैं, XOCN XT, XOCN ST और XOCN LT। तो जो XOCN XT है, जो XT raw में हम जब भी रिकॉर्ड करते हैं तो उसमें मिलता है हमें 1005 Mbps, ठीक है। वहीं XOCN ST में मिलता है, जो ये ST है उसमें मिलता है हमें 688 Mbps। और वहीं पे जो XOCN LT है, LT में मिलता है हमें 406 Mbps हमें रेजुलेशन मिलता है। जो Mbps होता है वही होता है MB पर सेकेंड, जो MB। ये हमारा हो गया कोडेक, जिसके बारे में हम आप समझ गए होंगे। कोडेक जो होता है वो एक कंटेनर होता है, कंटेनर में हमारा जो फुटेज होता है वो फुटेज रखा जाता है, ऑडियो और वीडियो, और उसको एक Mbps जो होता है, जो कितना हम रेजुलेशन है, कितना हमें रेजुलेशन बढ़ाना है उसके हिसाब से उसको रखा जाता है और वो हमें प्रोड्यूस करके दिया जाता है, ठीक है। तो ये कैमरा हमारा आपको समझ में आ गया होगा। कोडेक्स हमारा जो है वो कंटेनर है, कंटेनर के अंदर हमारे रेजुलेशन को सेट किया जाता है, कितना रेजुलेशन में हमें फुटेज चाहिए, और हमें उसके बाद उस रेजुलेशन से मिलने के बाद हम उसका अच्छी तरह से पोस्ट में यूज़ कर सकते हैं, कलर ग्रेडिंग से लेके DI से लेके सारी चीज़ों में।
तो दोस्तों आपको कोडेक्स के बारे में पूरा समझ में आ गया होगा। और मेन मेरा मोटिव वही होता है कि लोगों को पूरी अच्छी तरह से जानकारी हो। ये छोटी छोटी जानकारी ऐसी होती है कि जो कि लोगों को पता ही नहीं होती है। लोग सेट पे चले जाते हैं, एक नॉर्मल सा काम करके आ जाते हैं, लेकिन उनको अंदर की बातें पता नहीं होती हैं। अंदर की चीज़ों के बारे में नॉलेज होना बहुत ज़रूरी होता है, ठीक है। तो आपको वीडियो, अगर आपने पूरी पूरी वीडियो अगर यहाँ तक देखा है तो 100% की आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। तो वीडियो को लाइक किए बिना नहीं जाइएगा और लोगों को शेयर कीजिए जिससे कि उनका भी नॉलेज बढ़े। Thank you so much, have a nice day. Channel subscribe कर दीजिए, फिर जाइएगा।